दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता ही है, मुझे YouTube में पूरे तीन साल हो चुके हैं और आज से मैंने दो साल पहले अपने चैनल पे एक वीडियो डाला था। तो वीडियो मैंने डाला था, एक ऐप का मैंने रिव्यू किया था। वो ऐप मैंने गूगल प्ले स्टोर से ही उठाई थी और उस ऐप का काम क्या था। एक्चुअली वो ऐप जो थी वो स्क्रीन मिररिंग करती थी, एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल को कैसे, मतलब कि दूसरे मोबाइल को कैसे, दूसरे मोबाइल की स्क्रीन को अपने मोबाइल में कैसे देखें, ठीक है, समझ गए ना आप। मतलब कि दूसरे की मोबाइल की स्क्रीन को ना आप अपने मोबाइल में देख सकते हैं, वो भी उस बंदे की परमिशन के साथ। मतलब कि वो बंदा अगर परमिशन देगा तभी आप अपने डिवाइस में उसकी स्क्रीन देख सकते हैं। ऐसे नहीं कि कोई हैकिंग ट्रिक थी, ऐसा कुछ नहीं था। जैसे कि मैं अपने फ़ोन में उसको रिक्वेस्ट भेजूँगा तो वो वहाँ से एक्सेप्ट करेगा, तो मैं उसकी स्क्रीन जो है देख पाऊँगा अपने डिवाइस पे, चाहे वो कहीं भी हो इस दुनिया में, वो इस वर्ल्ड में कहीं भी बंदा बैठा हो, मैं उसको रिक्वेस्ट भेजूँगा उस ऐप के थ्रू और वो अपने फ़ोन में उस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा। उसके बाद मैं उसकी स्क्रीन को अपने फ़ोन में देख सकूँगा और उसकी आवाज़ भी सुन सकूँगा। तो दो साल पहले मैंने वीडियो डाला था। तो उसके बाद क्या हुआ, अभी पिछली रात क्या हुआ कि रात के टाइम मुझे एक ईमेल आया, ठीक है, गूगल में ईमेल आया, उसमें बताया कि आपका ये वीडियो हमने रिमूव कर दिया है क्योंकि आपने कम्युनिटी गाइडलाइन के ख़िलाफ़ ये वीडियो डाला है, वॉयलेट कर रहा है आपकी कम्युनिटी गाइडलाइन को, ये वॉयलेट कर रहा है, इसलिए उन्होंने उसे रिमूव कर दिया। तो काफ़ी बुरा लगता है क्योंकि उसमें कम से कम मेरे डेढ़ लाख व्यूज़ आ चुके थे उस वीडियो में और उसमें डेली मेरे को व्यूज़ आते थे उस वीडियो में, ठीक है। लेकिन वो उन्होंने रिमूव कर दिया और मुझे एक वार्निंग जारी कर दी मेरे लिए कि आपका ये वीडियो हमने रिमूव कर दिया है।
अरे भाई भाई समझ के बोल रहा हूँ यार, बुरा लगता है भाई, आप लोग भी जानते हो यार। मैं।
तो दोस्तों बुरा लगता है क्योंकि इतनी मेहनत से मैं वीडियो बनाता हूँ और बहुत ही ध्यान से मैं वीडियो बना रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से कदम रख रहा हूँ हर एक, कि मैं कोई गलती ना करूँ यूट्यूब में। लेकिन पता नहीं यूट्यूब ने वो स्ट्राइक क्यों दी। अगर अगर मेरी वीडियो में कुछ गड़बड़ होती या फिर मैं कुछ हैकिंग ट्रिक यूज़ कर रहा होता तो अगर वो स्ट्राइक देते तो मैं मानता कि हाँ मैंने गलत कंटेंट यहाँ पे डाला हुआ है। लेकिन मैंने ऐप ही मैंने गूगल प्ले स्टोर से उठाई थी, मैंने कहीं से भी वो हैकिंग ऐप नहीं थी, कहीं से मतलब थर्ड पार्टी मतलब कोई भी ऐसी मतलब कि बेकार की ऐप कोई भी नहीं ली थी मैंने। जो ऐप मैंने उठाई थी वो थी हमारी गूगल प्ले स्टोर से, बिल्कुल इलीगल ऐप थी, ठीक है।
लेकिन उन्होंने स्ट्राइक मुझे दे दी। तो काफ़ी बुरा लगता है। तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि आखिर यूट्यूब में चेक कौन करता है, जो हमारी वीडियोस को चेक करता है ना, वो कौन होता है। वो देखता नहीं है यार कि उस बंदे ने क्या डाला है। एक बार उससे पूछना चाहिए, उसको मैसेज करना चाहिए, उसको मेल करना चाहिए कि भाई आपकी वीडियो में कुछ हार्मफुल चीज़ है या फिर आपकी वीडियो सही नहीं है, कम्युनिटी गाइडलाइन को स्ट्राइक वॉयलेट कर रही है, तो आप उसको एक्सप्लेन कीजिए। तो बिना पूछे ही उन्होंने मेरा वीडियो यहाँ पे डिलीट कर दिया है
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
और मुझे वार्निंग भी दे दी है कि भाई अगर अगली बार तुमने ऐसी वीडियो डाली तो हम आपको स्ट्राइक दे देंगे, ठीक है। चैनल पे आपका चैनल बंद भी हो सकता है। तो काफ़ी बुरा लगता है। तो काफ़ी मेहनत से मैंने चैनल खड़ा किया है। तो मुझे वो स्ट्राइक वहाँ पे आ गई, वहाँ पे अपील का ऑप्शन भी आ रहा है, मैंने अभी तक वहाँ पे अपील नहीं की हुई है। तो मैंने बड़े-बड़े यूट्यूबर्स हैं उनको भी ईमेल्स कर दिए, मैसेज कर दिए कि भाई हेल्प कीजिए, लेकिन अभी तक किसी का भी रिप्लाई यहाँ पे नहीं आया है। तो देखते हैं कि उस स्ट्राइक का क्या होता है, क्योंकि बहुत ही बुरा लग रहा है। उस स्ट्राइक को रिमूव करने का ऑप्शन भी नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं, वो स्ट्राइक वहाँ पे अभी तक वही वैसे की वैसे आप स्क्रीन में देख सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी बुरा लगता है क्योंकि इतनी मेहनत से मैंने चैनल यहाँ पे क्रिएट किया है और जैसे कि मुझे स्ट्राइक आया है तो शायद मुझे इतना लग रहा है कि शायद मेरे जो टाइटल है उसमें शायद गड़बड़ है, क्योंकि मैंने टाइटल में लिखा था स्क्रीन मिररिंग, ठीक है, स्क्रीन मिररिंग लिखा था मैंने वहाँ पे कि हम एक दूसरे की दूसरे के मोबाइल की स्क्रीन अपने मोबाइल में कैसे देखें और उसकी आवाज़ कैसे सुनें, ठीक है, उसकी साउंड भी साथ में उसकी साउंड भी सुन सकते हैं, ठीक है। तो काफ़ी बुरा लगता है यार कि इतनी मेहनत से वो वीडियो मैंने बनाया था। और अगर आप एक यूट्यूबर हैं, आप एक क्रिएटर हैं, तो आप भी ये गलती ना करें, क्योंकि ये यूट्यूब जो है ना, ये एक बहाना ढूंढता है किसी की वीडियो को रिमूव करने के लिए, किसी के चैनल को रिमूव करने के लिए। आपने जो टाइटल रखना है ना, वो बिल्कुल सोच समझ के ही रखना है, क्योंकि यूट्यूब में बहुत सारी हैकिंग ऐप को लेके वीडियोस बंदे बनाते हैं, लेकिन उनकी वीडियो को रिमूव नहीं करता है यूट्यूब, क्योंकि उनके टाइटल में चेंजेस होती है, वो टाइटल कुछ और रखते हैं और अंदर कुछ और होता है। तो मैंने तो सिंपली जैसे मेरी ऐप थी उसी तरह मैंने टाइटल डाला था। तो आज से दो साल पहले, तब मैं बिल्कुल नया था, फ्रेश था, उस टाइम मुझे पता भी नहीं था। अगर उस टाइम मुझे, अगर आप उनको लगता कि हाँ ये कम्युनिटी गाइडलाइन को स्ट्राइक मतलब कि वॉयलेट कर रही है ये वीडियो, तो उसी टाइम रिमूव कर देनी चाहिए थी। दो साल तक वो वीडियो ऐसे रहा, चलता रहा, डेढ़ लाख से ऊपर व्यूज़ आ रहे थे। अगर वो वीडियो जो रिमूव नहीं होता था, शायद वो एक मिलियन में पहुंच जाता है बहुत ही जल्दी।
तो अगर आप एक यूट्यूबर हैं, क्रिएटर हैं, तो आप ये गलती मत करना, अपने टाइटल को ध्यान से रखना, क्योंकि टाइटल मैंने रखा था कि आपको मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पे दिखा देता हूँ जो टाइटल रखा था मैंने वीडियो का, ठीक है। टाइटल था मेरे वीडियो का screen mirroring mobile to mobile latest hidden trick फाड़ू एनी एंड्रॉयड डिवाइस। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये वीडियो मेरा रिमूव कर दिया गया है यहाँ से, ये वीडियो मेरा यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। और यहाँ पे अपील का ऑप्शन आ रहा है, सबमिट एंड अपील, कि आप अपनी अपील दे सकते हो। तो मैंने अभी तक यहाँ पे अपील नहीं की है, क्योंकि मैंने सुना है कि अपील करने के बाद अगर आप उनको आपकी अपील में कुछ सच्चाई ना दिखे तो वो आपके चैनल को भी रिमूव कर सकती है, तो इसलिए मैंने अपील नहीं किया है। तो मैं चाहता हूँ, यूट्यूब से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरी इस जो मेरी स्ट्राइक है उसको रिमूव कर दें और मुझे कोई रास्ता बताइए कि ये स्ट्राइक कैसे हटेगी मेरे डिवाइस से, मेरे चैनल से, ये जो वार्निंग का ऑप्शन आ रहा है ना, ये कैसे हटेगा। तो मैं सभी से, अगर आप, अगर मेरी वीडियो कोई बड़ा यूट्यूबर देख रहा है तो प्लीज़ मुझे मेरे साथ कांटेक्ट कीजिए, मुझे बताइए कि आपने कहाँ पे गलती की है, मुझे बताइए। फिर आने वाले टाइम में मैं किसी भी वीडियो में ये गलती नहीं करूँगा। तो यही मेरा आज का वीडियो था, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।